स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर आज हम दिखेंगे कि पिक्टो ब्लोक्स आपका यूज करके हम कोई प्रोजेक्ट कैसे बना सकते हैं तो प्रोजेक्ट मान लीजिए कि हम आज बनाना चाहते हैं क्विक गेम ऑगे जब पिक्टो ब्लोक्स ओपन करेंगे कुछ इसतरा का दिखेंगा माइस्पेस एक्जामपल प्रोजेक्ट तो हमें माइस्पेस में जाना है तो यहाँ पर जो प्रोजेक्ट पहले से आपने बनाया होंगे वह दिखेंगे और नीचे एच साइड में आपको प्लस का बेटन दीख रहाऊंगा तो जब प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे आपको प्रोजेक्ट जो नए प्रोजेक्ट बनाने है नया न्यू प्रोजेक्ट का विंडो खुल जाएंगा तो मैं ख्लिक करता हो यह होगया मेरा नया प्रोजेक्ट तो यह सटेज का स्क्रीण है जो मुझे यहासे उटना है तो मैं यहीं इे ईंडन आय पर ख्लिक करता हो तो यह चला गया यह है तो यह साइड में मुझे मिल रहे लिजारे नाम के नीचे मुझे मिल से रहे हैं सारे options तो मुझे screen देखना हो तो मैं यहाँ पी click करके screen देखूंगा। यह arrows है full screen के लिए और जब आप control करोंगे तो यहाँ से control करेंगे game को तब आज बनाएंगे space battle बनाने के लिए आपको लगेंगे कुछ subscribe तो हम add करते हैं तो चूज़ बटन से हमें एड करता है तो हमें लगेंगे कुछ monster उसके बाद में बुलेट और चलो लेते हैं कोई प्लेयर जो हमें help करें बुलेट फायर करने के लिए तो हम किसे लेते हैं देखते कुछ कुछ अच्छा सा मिल जाता है अच्छी लाइबरेड दी है इन्होंने तो यहां से हम किसी भी प्लेयर को ले सकते हैं तो लाइटनिंग हो गया लैप्टॉप हो गया कुछ है गन वागेरा हो तो अच्छा है रोबोट भी है और रॉकेट भी है हम इसका इस्तमाल करके हम बना सकते हैं चलो रॉकेट ले लेते हैं अब हमें यह टोबी नहीं चाहिए तो टोबी को सेलेक करके उसको डिलेट कर देते हैं यह हो गया अब हम इसके थोड़े से इसको इडिट करना है तो यहाँ पी क्लिक करके अब इसको इडिट कर सकते हैं तो यह हो गया स्प्राइड सेटिंग तो स्प्राइड सेटिंग आ गया तो हमें इसकी साइज भी चेंज करनी है तो हम size change करते है 50% और इसका direction direction यही रखते है नहीं direction हमें mobile के लिए कुछ इस तरह का चाहिए और उसके साथ में bullet का भी direction change कर देते है यह तो हम यहाँ से control करेंगे इस side से और रही बात फिर bullet का यहाँ से fire होंगी और यह side में चलेंगे जाएंगी तो हम बोलेंगे left side से चले जाएंगे right side से लिए यह size का matter हो गया आप परते है customs पर है sounds पर है तो चलो तो गेम बनाना शुरू करते हैं यह आगया rocket तो rocket क्या करेंगा हम rocket को control करेंगे अपने touch से तो touch से control करने के लिए हम क्या करेंगे when flag click यह गया तो कुछ backdrop भी हमें चाहिए तो हम backdrop भी लेंगे तो पहले हम basic setting जो है वो कर लेते हैं जो हमारे game के लिए लगेंगे तो flag click करने के बाद हमें कुछ कोई एक position पर अपना rocket होना है तो यह position ठीक है तो यह position ले लेते हैं तो यह position लेने के लिए हम इसको height करो motion में जाओ यह position ले ली तो यही पर रुकना है उसके बाद में अब हमें क्या करना है जब भी हम उस sprite को touch करना है तो हम क्या करेंगे उसको अपने mouse pointer की हिसाब से उसको control करना है तो हम लेंगे go to random position और random position के जगा लेंगे mouse pointer तो यह क्या होंगे जैसे हम उंगली घुमाएंगे उस हिसाब से वो control होती जाएंगा उसकी direction तो हमने fix कर दिया तो उसमें कोई changes नहीं होंगे और यह हमें चाहिए for your loop में तो हम क्या करेंगे इसको for your loop में आइड कर देंगे तो तो यह हो गया अपना इसकी setting अब हमें क्या करना है bullet भी fire करने हमारे rocket से तो bullet fire करने के लिए हम जाएंगे event में तो हम लेंगे up arrow up arrow से ही bullet fire करेंगे तो हम bullet के clone तैयर करेंगे तो क्लोन करने का option हमें मिल जाएंगा control में create clone of हम लेंगे myself की जगा bullet तो यह हो गया इसकी setting अब जाना है bullet में तो bullet क्या करेंगे जैसे ही Hugo clone करना start करेंगे तो fire fire करेंगे तो clone बनाना शुरू करेंगा अब clone बनाना हे तो उससे क्या करना हो इसे क्या होना उन्झा तो कि इसको रॉकेट के साथ जहां पर रॉकेट होगा वहांसे fire होना चाहिए तो उसकी setting करते है तो वो भी हमें rocket के जहां rocket होंगा वहाँ से निकलना चाहिए monster नहीं rocket और वो हमेशा left से निकला right के तरफ जाना चाहिए तो हम करेंगे x में कुछ changes तो x में changes करने के लिए हमें change x by 10 तो 10 के जगह हम लेंगे 5 और इसको डाल देंगे हम forever look में तो यह हमेशा चलता रहेंगा अब यह clone करेंगा original भी वहाँ पर रहेंगा तो original हमें hide होना है जैसे हम game start करेंगे original हमें hide चाहिए तो looks में जाएंगे जैसे game start करते यह hide हो गया और जैसे यहाँ से निकलेंगा show होना चाहिए यह हो गया इसके setting अब जाएंगे monster के पास तो monster monster का भी वैसे hide और show का हमें चाहिए block तो यह जैसे हम game start करते है monster hide होना चाहिए उसके भी हम clone बनाएंगे तो वो जो clone बनेंगे अब clone बनाने के लिए हमें क्या करना पढ़ेंगा कुछ time के बाद वो अपने खुद के clone बनाना शुरू कर दे तो हम करेंगे create clone of myself और कुछ time add करेंगे let's say 2 second एक second की जगा हम 2 second ले लेते हैं और इसके पास बहुत सारे costumes हैं तो costumes भी हम थोड़ा सा randomly change कर देते हैं अब ये जैसे अपने clone बनाना शुरू कर देंगा तो clone हमें कहाँ से चाहिए ये ये right side से left side के तरफ मतलब rocket के तरफ आना चाहिए और right side से शुरू होना चाहिए तो हम क्या करते हैं उनकी position fix करते हैं तो वो इदर से आएंगे तो उसमें y के position change होंगे x की position fix रहेंगे तो x की लग देते है 205 और y की हमने random position चाहिए तो हम जाते है operator में हम pick random ले लेंगे और उसकी help से हम क्या करेंगे यहां के value change कर देते हैं इसको यहां भी रखते हैं अच्छे तरह से दिखेंगा तो उसकी value हम रखेंगे 180 हमारा है maximum तो हम रखेंगे 170 तो इसको एक बार minus 170 तो 170 तो यह होंगा ऐसा और इनका काम रहेंगा change x x हमारा minus के तरफ आ रहा है ना left side आ रहा है मतलब minus आ रहा है तो change x by minus minus 3 ले लेंगे देखते हैं अब यह देखते हैं कि कैसे run हो रहा है देखिए और जैसे अपर तो ऐसा game चलेंगा और देखें monster भी आरावा रहा है और यहाँ पी कुछ problem है जैसे कि यह देखो बहुत उपर से आ रहा है तो हमें y की value थोड़ा कम ज्यादा करना बढ़ेंगी जो fire के वे बुलेट से यहाँ पर दिख रहे हैं जो यह भी है जो यहाँ पर दिख रहे हैं उनका कुछ कहते हैं तो उसके लिए इसको stop करें फिसे देखेंगे कि positions कहा कहा पर है spread setting में आ गए हम अब spread setting में आने के बाद हमें यह दिखना चाहिए यह position हम देख लेते हैं कहा कहा पर है तो y 101 यह यह फोड़ा 101 देख लेते हैं और minus 1141 देख लेते हैं कहा पर है तो यहाँ पर है कि हम उसे यहाँ तक ला सकते हैं तो शायद इसको यहाँ तक ला सकते हैं माइनस 172 तो माइनस तो ठी ठाक चल रहा है सिप 180 भी चलेंगा और बचा आपना एक्स पोजिशन यह हो गया एक्स पोजिशन देख लेते हैं 227 तक चलेगा ठीक है तो यह हो गया 110 रखते हैं और यह रखेंगे हम माइनस 190 तो 180 रखते हैं 110 ओके 100 हैं वो हो गया तो यह पोजिशन फिक्स करते हैं और एक्स क्या होगा 220 ठीक है तो यह पोजिशन हम चैंज करते हैं तो यह हो गया 220 225 और इनका क्या था माइनस 170 चलेगा चलेगा सिर्फ हमें चाहिए था इसका 110 या 100 फाइन एक बहफी से चिक करते हैं तो इनको बुलेट लग रही है तो यह मर्व नहीं रही है तो हमें वो कील होने चाहिए जैसे बुलेट उसको लगेंगी तो वो भी कर लेते हैं तो वो मिलेंगे हमें इफ कंडिशन डाल देते हैं कंट्रोल से इफ अगर सेंसिंग में जाते हैं टचिंग माउस पॉइंट अरना ही बुलेट तो बुलेट जब टाच होते हैं तो जो क्लोन बन रहे है वो डिलेट होने चाहिए अक्चुली बे तो डिलेट इस क्लोन और इसको ही डुपलिकेट कर लेते हैं इसको यहां प्याट करते हैं और यह जब रॉकेट को टच करेंगे तो हमें चाहिए इवेंट से गेम स्टॉक होना चाहिए हमारा अगर यह ग्लोन रॉकेट को टच करते हैं तो यह हो गया बेसिक सेटिंग अब देखते हैं कैसा हो रहा है गेम अपना मर रहे है मर रहे है हां तो यह हो गया अपना गेम अब एक अच्छा सा बैकड्रोप इसके लिए ले रहते हैं यह है बैकड्रोप करने का तरीका तो बैकड्रों पाग है तो न attitudes में जाए आउट्डूर गाहने बैकड्रों सच यन हमें आते हैं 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 इतने सारे हैं कुछ गैलक्सी वाला है और में नहीं अ रहा है को इस देखते हैं स्टार या गैलक्सी कुछ मिलता है तो यह गैलक्सी है इससे अच्छा स्टार मिल जाए तो बहुत अच्छा होंगा यह तो यह अच्छा खासा यह नहीं चाहिए यह डिलेट का देते और हमारी सेटिंग कि परी हो गई हम सेव भी कर लेते हैं स्टारवार है सेव यह हो गए है सेव और हमारा है प्रोजीक भी बन गया हम सिदह देकھ लेते cuidado कि यह त्रोड कियो और यह हैं बुलेट भी फायर करना श्रू कर देए यह फायर किया अब इसकी स्पीड वागेरा हम चेंज कर सकते हैं इसमें लाइफ लगा सकते हैं यह हमारे इस पर और कुछ सेटिंग्स है जो हमें करनी है और बुलेट के लिए तो एक फाइनल सेटिंग बुलेट के लिए तो बुलेट का जब क्लोन बनता है ना तो यह टच कर रहा है फाइनली जाके एच पे तो जब एच पे पे आ रहा है न इसको क्या करना है हम डिलेट कर देते हैं एच डिलेट डिसकलोन और यह हमारा हो गया गेम फाइनल थोड़ा मैं इसको सेटिंग कर लेता हूं वही नेम से और यह हो गया डिलीट क्लॉम अब देखो आगे जा रहे है लेकिन इसा लग रहा है को निकल जा रहे है फाइन तो यह हो गया अपना पूरा गेम बोर इसी के साथ में मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किजिए और ऐसे गेम बनाने के लिए जो बेल आइकाउन है उसको टच कर दिया मतलब जैसे ही में वीडियो डाल दूँगा आपको पता चल दाएगा तो आपका दन्यवाद है मेरे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब और लाइक करने के लिए ठेंक्यू